जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों जितने भी भाई SSC GD 2022 और 23 की तैयारी कर रहे हो, बहुत भाई का ये कमेंट आ रहा था कि भाई टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है। जैसे कि मैं कहीं मॉक टेस्ट लगा रहा हूँ या फिर प्रैक्टिस बुक लगा रहा हूँ बुक से, तो मेरा टाइम बहुत ही ज़्यादा लग जा रहा है। बहुत लोग बोल रहे थे कि साठ मिनट का टाइम मिलता है, साठ मिनट से ज़्यादा टाइम लग जाता है चारों सब्जेक्ट करने में। हाँ, मैथ में सबसे ज़्यादा टाइम लग जाता है, रीजनिंग में सबसे ज़्यादा, मतलब यही सब ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं, ठीक है ना, कि मतलब टाइम के ऊपर। तो दोस्तों आपको पता ही है कि सबसे ज़्यादा मेन मुद्दा जो है वो टाइम को लेकर ही है कि मतलब टाइम ज़्यादा कम कर दिया, टाइम का रेशियो ज़्यादा कम कर दिया गया है। जो स्टूडेंट टाइम को अगर अच्छे से मैनेजमेंट कर ले गया उसका एग्जाम क्लियर है, ठीक है ना। अगर टाइम के मैनेजमेंट में वो फंस गया, टाइम अच्छा से मैनेजमेंट नहीं कर पाया, टाइम के मतलब मैनेजमेंट में ही अगर वो फंसा रह गया, उसका जो एग्जाम है ना वो कहीं ना कहीं खराब हो जाएगा। क्यों खराब हो जाएगा? क्योंकि आप खुद सोचो कि अगर आप मैथ लगा रहे हो और बाकी रीजनिंग और हिंदी अभी आपको लगाना है, तो मैथ का जब आपका टाइम खराब हो जाएगा ना तो दोस्तों आपका दिमाग भी डिस्टर्ब हो जाएगा और आप अंदर से होपलेस हो जाओगे कि आपका तो सिर्फ इतना सा टाइम बचा, और हड़बड़ी के चक्कर में हिंदी भी गलत कर दोगे आप और रीजनिंग भी गलत कर दोगे। अगर आप रीजनिंग पहले करते हो उसके बाद से आप मैथ करते हो तो दोस्तों आप कहीं ना कहीं बाद में हिंदी गलत कर दोगे। अगर आप सोच रहे हो कि मतलब पहले रीजनिंग कर लें, हिंदी कर लें, फिर उसके बाद मैथ करेंगे, ये भी सोच रहे हो, ये भी कोई जरूरी नहीं कि सही होगा, ठीक है ना। आपका रीजनिंग में भी तो ज़्यादा टाइम लग सकता है, हिंदी में लग सकता है थोड़ा टाइम, मैथ में भी लग सकता है। तो सबको टाइम है, मतलब जितना भी टाइम है तो दोस्तों सारे सब्जेक्ट का जो टाइम है वो कैसे अच्छा करें, मतलब टाइम मैनेजमेंट कैसे करें। तो इस वीडियो का मुद्दा बस यही है कि दोस्तों टाइम को कैसे मैनेजमेंट करें, मतलब टाइम कैसे कम करें मैथ में, रीजनिंग में, हिंदी में और देखो जीएस में। दोस्तों मैं आपको बता दूं, दो सब्जेक्ट में तो आपको टाइम मैनेजमेंट की जरूरत नहीं है, वो तो आप, आपको आता रहेगा तो ठीक है, नहीं आता रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे एक हो गया आपका हिंदी और एक हो गया आपका जीके जीएस, ठीक है ना। तो इसमें आपको टाइम मैनेजमेंट की जरूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है कि हिंदी में ना तो संधि समास ये सब तो आएंगे नहीं, ये सब जब आएंगे नहीं तो दोस्तों आपको मतलब गुणा भाग तो करना नहीं है कि हाँ संधि है तो संधि संधि विच्छेद करना पड़ेगा आपको, तो उसमें टाइम लगेगा। अरे आप देख लिए कि मतलब जो सवाल देखे उसको अगर उसका आंसर आपको पता है तो तुरंत टिक कर दिए, नहीं पता तो आप आगे, आगे चले जाओगे। तो इतना ही है, ज़्यादा कुछ नहीं है हिंदी और जीएस में, ठीक है। बात रहेगी रीजनिंग और दोस्तों मैथ की, ठीक है ना। मैं आपको बता दूं रीजनिंग और मैथ को ना जल्दी से करने के लिए आपके पास एक प्रैक्टिस बुक होनी चाहिए। अगर आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट खरीदे हो तो ठीक है, अगर नहीं खरीदे हो तो दोस्तों आपके पास प्रैक्टिस बुक होनी चाहिए। उस प्रैक्टिस बुक से जब आप लगाओगे तो दोस्तों आपका टाइम कहीं ना कहीं थोड़ा मतलब ज़्यादा आएगा शुरू में। दोस्तों जो टाइम आपका ज़्यादा आएगा ना उसको कम कैसे करना है, कम करने के लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है। जहां आपकी गलती हो रही है, मतलब जिस टाइप के क्वेश्चन आपसे गलत हो रहे हैं तो उस क्वेश्चन के जितने टाइप बन सकते हैं ना उनको आप लगाने की कोशिश करो। जैसे कि मान लो परसेंटेज में आपका कोई एक ऐसा टाइप है, जैसे कि जनसंख्या वाला टाइप है, अगर उस जनसंख्या वाले टाइप में आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है, उस उसी टाइप में आपका अलग अलग टाइप दे देता है बना बना के, उसमें आप फंसे रहते हो। दोस्तों आप एक काम करो, यूट्यूब पे सर्च करो कि परसेंटेज जनसंख्या वृद्धि पर, ठीक है ना, उस पर आप सर्च करोगे तो दोस्तों उसमें कई सारे मतलब वीडियो मिल जाएंगे आपको, वहां से आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करिएगा, ठीक है ना। जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा ना तभी जाके आपका टाइम कम होगा। और दोस्तों कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपको ट्रिक्स भी पता करनी है, ठीक ना, ट्रिक्स के बारे में पता करना है। जैसे अगर पहले पहले तो दोस्तों आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। अब कॉन्सेप्ट क्लियर कैसे होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा पहले आपको सिलेबस कंप्लीट करना है। सिलेबस कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि उसी सिलेबस जो कंप्लीट किया नोट्स बनाए हो या फिर स्क्रीनशॉट फोन में रखे हो या फिर पीडीएफ है जो कुछ भी, उसका आपको कम से कम दो से तीन बार आपको रिवीजन करना है। दो से तीन बार रिवीजन करना मतलब फास्ट, जितना जल्दी हो सके, क्योंकि टाइम नहीं है आपके पास, तो रिवीजन करना है।
उसके बाद रिवीजन करने के बाद दोस्तों आप क्या करो कि आप प्रैक्टिस बुक लगाओ, ठीक है ना। मुझे पता है मेरे भाई कि आप जब क्लास करते हो, जब आप सिलेबस कंप्लीट करते हो तो आपका पीछे वाला एक भी याद नहीं होता है। जब आप पीछे वाला लगाने जाते हो तो आपको पता ही नहीं चलता है कि मतलब पीछे वाला मैंने पढ़ा भी है कि नहीं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो आप पीछे पढ़ चुके हो ना, वो कहीं ना कहीं दिमाग में होता है, वो आपके दिमाग में होता है। तो उसका जब रिवीजन करोगे, एक बार करोगे, दो बार करोगे, नहीं होगा, तीसरे बार में आपको समझ में आ जाएगा कि इसका फंडा क्या है, ठीक है ना। तो आपको समझ में आ जाएगा। तो उसको जब आप रिवीजन कर लोगे तो दोस्तों आपका कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो मैथ का यही एक रूल है कि मैथ का आप सिलेबस कंप्लीट करो, रिवीजन करो, रिवीजन करने के बाद जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करो, बस यही है। और दोस्तों उसके बाद भी अगर आपका टाइम ज़्यादा लगता है तो दोस्तों आप क्या करो कि आप अपनी गलती को पकड़ो कि आपकी जो गलती हो रही है वो किस टाइप के क्वेश्चन से हो रही है, उस टाइप के क्वेश्चन को आप पकड़ के उसका पूरा टाइप से पढ़ लो, ठीक है ना। तो दोस्तों आप बात करते हैं कि जितने भी भाई का अभी सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है वो क्या करें, और इतना कम टाइम भी बचा है, अगर वो मतलब कोई भी बैच खरीदे हैं, पेड कोर्स या फिर कुछ भी वो पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर उनका ज़्यादा टाइम लग रहा है और सेल्फ स्टडी भी थोड़ा हो जाए, क्योंकि आपको पता है कि आप सिर्फ लाइव क्लास करके ही एग्जाम क्रैक नहीं कर सकते हो, आपको सेल्फ स्टडी भी करना पड़ेगा। जब आप सेल्फ स्टडी करोगे तभी खुद को पहचानोगे, और जब खुद को पहचानोगे दोस्तों तो अपना कॉन्सेप्ट खुद आपको समझ लोगे कि आपका जो सवाल है, आपके जो क्वेश्चन है वो किस तरह से बनेंगे, ठीक ना। सेल्फ स्टडी से ही पता होगा भाई। आप सोच रहे हो कि लाइव क्लास पढ़ के मॉक टेस्ट दे के आप खुद कर लोगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप बुक्स से लगाओगे, किताब को छुओगे दोस्तों तभी आपको पता चलेगा, ठीक है ना। मॉक टेस्ट से लगाने से भी कुछ नहीं होगा जब तक आप एक बार रिवीजन नहीं करोगे जो कुछ आप पढ़ चुके हो, या फिर दोस्तों फोन में ही अगर आपका पीडीएफ है, फोन में ही आपका नोट्स है, तो उसको रिवीजन करना पड़ेगा। रिवीजन करोगे तभी जाके आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है ना। तो उनको भी मैं बोल दूं जो अभी सिलेबस कंप्लीट कर रहे हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट करते रहो भाई, जितना कुछ आप पढ़ लो। जैसे कि दोस्तों कल आपने कोई चैप्टर पढ़ लिया मैथ और रीजनिंग का, ठीक है ना, कल आपने कोई चैप्टर पढ़ लिया, पढ़ने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आज उसी को रिवीजन करना है, आज उसी को रिवीजन करना है। टाइम जितना बचता है उस उसमें, ठीक है ना। अगर आपको जो कोई क्लास हो रहा है तो आप उस क्लास को करो, ठीक है ना, पेड कोर्स में, या फिर दोस्तों आप लाइव क्लास करते हो, या फिर आपका कोई टाइम टेबल है उसके अनुसार क्लास करो। और बाकी जो कल पढ़ चुके हो ना, टाइम बचने के बाद दोस्तों उसका रिवीजन करो, ठीक है ना। आज का रिवीजन नहीं करोगे चल जाएगा, लेकिन कल का जो है ना, कल का वाला रिवीजन कर लेना, इतना कर लो दोस्तों। इसी तरह से तैयारी करो, आपका टाइम कम हो जाएगा, ठीक है ना। अब बात करते हैं दोस्तों प्रैक्टिस सेट कौन सा लेना है, ठीक है ना। मैं प्रैक्टिस सेट के बारे में बता दूं आपको। प्रैक्टिस सेट दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस सेट है। जैसे कि जितने लोगों का टाइम अगर ज़्यादा लग रहा है ना, वो इस प्रैक्टिस सेट को लगा लेना। इस प्रैक्टिस सेट को लगाओगे दोस्तों आप खुद देखना कि मतलब इस प्रैक्टिस सेट को जब आप धीरे धीरे लगाओगे तो आपका टाइम जो है ना, मतलब इसमें ऐसे क्वेश्चन बनाए गए ना, इस इस तरह से क्वेश्चन बनाए हैं, जैसे कि ये देखो, ये ना इसी तरह से क्वेश्चन बनाए गए हैं, आपको शुरू से लेकर अंत तक उठा दिया जाएगा, ठीक है ना। आराम से आप अगर लगा लेते हो तो प्रैक्टिस सेट, ठीक है ना, वो बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस सेट आप लगा लेना। वो प्रैक्टिस सेट दोस्तों आप ले लीजिएगा, ठीक है ना, आप खरीद लेंगे, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा।
ये प्रैक्टिस सेट है, ठीक है ना दोस्तों, ये दोनों आप खरीद सकते हो। जैसे कि ये 25 प्रैक्टिस सेट वाला है, इसमें 10 मॉक टेस्ट भी आपको मिलेगा। 10 मॉक टेस्ट नहीं, इसका रिडीम करोगे दोस्तों 30 मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन पर। दोस्तों एप्लीकेशन कौन सा है आप ये खुद देखो, यही एप्लीकेशन है। ये एप्लीकेशन कहाँ मिलेगा दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप दोस्तों मॉक टेस्ट को परचेस कर लेना। और रिडीम कैसे करें, मतलब कि इसमें एक स्केच कार्ड मिलता है, ठीक ना। इसमें दोस्तों एक स्केच कार्ड मिलता है, ये स्केच कार्ड दे सकते हो, मैंने रिडीम कर लिया है। इसका रिडीम कैसे करना है दोस्तों, मतलब आपको मॉक टेस्ट फ्री में कैसे लेना, 30 मॉक टेस्ट दोस्तों, उसके लिए भी वीडियो बना दिया है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप देख लीजिएगा। और दोस्तों इस बुक का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप जाके परचेस कर लीजिए। इस बुक को लगाओगे ना दोस्तों तो आप बिल्कुल जैसे सीढ़ी पे चढ़ा जाता है ना, बिल्कुल उसी तरह से चढ़ोगे। आपको ये नहीं कि मतलब आप अभी नीचे हो और दोस्तों डायरेक्ट आपको ऊपर चढ़ा दिया जाए, ऐसे चढ़ोगे दोस्तों गिर भी सकते हो, ठीक है ना। और गिरोगे तो सोच लो भाई बहुत ज़्यादा चोट लगेगी, धीरे धीरे चढ़ो, कोई दिक्कत नहीं, आप चढ़ जाओगे आराम से। तो दोस्तों इस बुक को खरीद लीजिएगा, बहुत ही अच्छी बुक है। जितने भी भाई अभी नए हैं, मतलब अभी तैयारी शुरू की है, उनके लिए तो यही बुक चाहिए दोस्तों। मैं मैं तो नहीं जानता कि कोई और बुक लगाएंगे तो वो लगा पाएंगे, क्योंकि दोस्तों शुरू किए हैं उनका कॉन्सेप्ट भी अभी उतना क्लियर नहीं होगा। तो इस बुक को लगाएंगे तो धीरे धीरे उनका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होता चला जाएगा दोस्तों, और एक सीरीज वाइज भी होगा, ठीक है ना। सीरीज वाइज पढ़ने से ही दोस्तों आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, डायरेक्टली पढ़ने से कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। तो आप इसको खरीद सकते हो दोस्तों, इसको परचेस कर लो और इसका प्रैक्टिस करो, जल्दी से लगा इसको खत्म करो। और दोस्तों ऑनलाइन भी मिल रहा है ना, 10 मॉक टेस्ट भी मिल रहा है, 10 इसमें का मॉक टेस्ट मिल रहा है दोस्तों, और 20 आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा, 30 मॉक टेस्ट आपको ऑनलाइन मिल जाएगा किरण पब्लिकेशन का, ठीक है ना। तो इस बुक का नाम है किरण पब्लिकेशन, ये ज़्यादा महंगी भी नहीं दोस्तों, आपको बहुत ही कम दाम पे मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जाकर परचेस कर लीजिएगा, या फिर दोस्तों आप कहीं से भी परचेस कर सकते हो, ठीक है ना। कर लेना, उसके बाद आप प्रैक्टिस करो, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। तो दोस्तों अब मैं बता दूं आपको रीजनिंग कैसे कंप्लीट करना है। तो मेरे भाई रीजनिंग के लिए ना आपको कुछ नहीं करना है, आप पहले ये देखो कि रीजनिंग का सारा सिलेबस आप पढ़ चुके हो कि नहीं। सारा सिलेबस का मतलब क्या है, जैसे कि दोस्तों मैं ना मैं भाई अभी रीजनिंग का सारा सिलेबस नहीं पढ़ा हूँ, कभी नहीं पढ़ा हूँ सारा, सारा सिलेबस। मैंने अपना कवर किया है, अपना और मेरे भाई का भी कवर करा है, सिर्फ दोस्तों प्रैक्टिस से, ठीक है ना। रीजनिंग की मैं बात कर रहा हूँ, सिर्फ प्रैक्टिस से। प्रैक्टिस कैसे, जैसे कि सारे सिलेबस की बात करें, जैसे कि दोस्तों वेन डायग्राम, ये भी है मैंने नहीं पढ़ा है किताब से, मतलब कहीं कल क्लास नहीं किया वेन डायग्राम का भी दोस्तों। जैसे चित्र वाले जितने भी है ना, कि मतलब चित्र कौन सा होगा, अंतर्निहित वाली आती है, इन फिगर वाला जो क्वेश्चन होते हैं उनको भी मैंने नहीं पढ़ा है आज तक, ठीक है ना। सिर्फ प्रैक्टिस से ही हो गया है। और मतलब यूट्यूब से भी प्रैक्टिस किया था, कुछ दिन तक प्रैक्टिस किया था यूट्यूब से, क्योंकि दोस्तों कॉन्सेप्ट तो क्लियर करना ही था, मतलब किस तरह की कोई ट्रिक्स तो होती है कि नहीं होती है, तो वो सब यूट्यूब से भी किया था और प्रैक्टिस भी किया दोस्तों, वो कवर हो गया। अगर आप रीजनिंग में ना, जैसे दिशा परीक्षण हो गया, पासा हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर इनको आप कंप्लीट कर लीजिए, ठीक है दोस्तों। होते हैं सिलेबस के टॉपिक, ठीक है ना, इसको आप कंप्लीट कर लो। उसके बाद से जितने भी बच जाते हैं दोस्तों उसको आप छोड़ दो, ठीक है ना। आप क्या करो, सिर्फ प्रैक्टिस करो, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। अगर दोस्तों रीजनिंग की बुक आपके पास है, ठीक है, आपके पास कोई रीजनिंग की बुक है दोस्तों, उसमें से आप ना सिर्फ प्रैक्टिस करो। अब प्रैक्टिस करने के बाद दोस्तों क्या करो कि मतलब अपने जो नोट्स है ना, उस नोट्स को एक बार हफ्ते में या फिर दोस्तों 10 दिन में उसको एक बार जरूर रिवाइज कर लिया करो पूरा, ठीक है ना, एक बार जरूर रिवाइज कर लिया करो। और दोस्तों रीजनिंग का भी मैं बता दूं, रीजनिंग भी इसमें बहुत ही अच्छा दिया गया, ठीक है ना, इससे आपका रीजनिंग भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा, रीजनिंग का टाइम भी अच्छा हो जाएगा। और दोस्तों रीजनिंग के क्वेश्चन भी आपके गलत होने के चांसेस बहुत कम रहेंगे, क्योंकि इसमें एक सीरीज वाइज दिया गया, ठीक है ना।
तो दोस्तों ये तो होगी रीजनिंग के बात कि मतलब रीजनिंग को पढ़े कैसे। अब रीजनिंग के टाइम की बात करें, टाइम कैसे कम करना है, तो दोस्तों रीजनिंग का टाइम कम करने के लिए आपको अपनी गलती पे फोकस करना पड़ेगा। जैसे देखो रीजनिंग का टाइम कहाँ ज़्यादा लगता है, सिटिंग अरेंजमेंट में लगता है, ठीक है ना। उसका आप एक कोई भी पीडीएफ ले लो या फिर दोस्तों कहीं भी किसी भी बुक से आप एक पूरा क्वेश्चन ले लो, ठीक है ना। जितना क्वेश्चन होता है मतलब जैसे बीस से पच्चीस क्वेश्चन आप लगा लोगे तो दोस्तों आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा सिटिंग अरेंजमेंट का, ठीक है। और दोस्तों कहाँ गलती होता है, मतलब जैसे कि कोई सीरीज दे दिया गया है, उस सीरीज में लुप्त पद की बात नहीं कर रहे, लुप्त पद में तो टाइम लगता ही है। लुप्त पद में दोस्तों अगर आपका दिमाग चल गया तो ठीक है, अगर नहीं चला दोस्तों आप उसमें फंसे रह जाओगे, ठीक है ना। तो आपको फंसना नहीं है, जो ना आएगा भाई आप छोड़ देना, ठीक है ना। जो नहीं आएगा उसको छोड़ देना, टिक कर देना कि हाँ ये मैं नहीं कर पाया हूँ, ठीक है ना। फंसना मत उसमें भाई, अगर जरा सा फंस गया ना तो दोस्तों दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। एक से डेढ़ मिनट में जो नहीं लगा उसको छोड़ देना। दोस्तों अब बात करते हैं कौन सा टॉपिक ऐसा है जिसमें टाइम लगता है। तो मेरे भाई मैं बता दूं कि एक होता है ना कि मतलब सीरीज दे दिया जाता है, उसमें पूछता है इसमें से कौन सी संख्या गलत है, उसमें टाइम लग जाता है, ठीक है ना। उसमें टाइम लग जाता है, उसका भी आप प्रैक्टिस कर लेना। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपका कोई भी टॉपिक है दोस्तों, और और भी कोई टॉपिक है कि मतलब आपका टाइम लगता है तो उसी को आप कंप्लीट करो, ठीक ना। आप दूसरा कुछ मत पढ़ो। अगर सारा सिलेबस कंप्लीट है दोस्तों, जो आपका गलत होता है ना उसी टॉपिक को एक बार पढ़ो, उसके बाद टाइम मिले तब आप कुछ और पढ़ो, ठीक है ना। आप सोच रहे हो कि मतलब मेरा तो सिटिंग अरेंजमेंट का गलत होता है तो मैं अभी शुरू से पढ़ूंगा, अभी मैं वर्णमाला से पढ़ूंगा, अभी मैं कोडिंग डिकोडिंग से पढ़ूंगा, क्या फायदा यार, टाइम बर्बाद करने का टाइम नहीं है आपके पास। वो सब तो आप प्रैक्टिस बुक में भी लगा सकते हो, वो तो आप मॉक टेस्ट में भी लगा सकते हो। जहां आपकी गलती हो रही है उसको आप पहले पकड़ो, ठीक है ना, उसको पहले खत्म करो, उसके बाद आपको लगता है कुछ और पढ़ने का तो आप पढ़ना, ठीक है ना दोस्तों। इतना आप करो, ठीक है। इतना आप करोगे दोस्तों आपका जो गलती है ना वो कम से कम होगा और दोस्तों आपका टाइम भी ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि दोस्तों जब गलती होगी ना और उसमें टाइम भी लग जाएगा तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा दुख होता है, बहुत ही ज़्यादा मतलब हेट फील होता है अपने अंदर कि अरे यार थोड़ा सा अगर सही कर दिया होता तो वो गलत भी नहीं होता और मेरा टाइम भी बच जाता, ठीक है। तो ये सब गलती आप मत करना, ये सब गलती करोगे दोस्तों तो एग्जाम में कहीं ना कहीं बहुत पीछे हो जाओगे, ठीक है ना। तो ये सब गलती नहीं करना हम लोग को, हम लोग को बस अच्छे से प्रैक्टिस करना है और बिल्कुल शांत भाव से प्रैक्टिस करना है दोस्तों और पढ़ना है। सारा कुछ पढ़ लो दोस्तों, जितना कुछ होता है सब कुछ पढ़ लो, कुछ छोड़ना नहीं भाई, क्योंकि आपको पता ही है कि ये जो वैकेंसी है ना दोस्तों अब आगे चल के पता नहीं आएंगी कि नहीं आएंगी, क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो बात की बात है दोस्तों। अभी अभी क्या करना है आपको, अभी से पढ़ना है, ठीक है ना। जितना टाइम आप दे सको भाई, जितने लोग भी आपको बोल रहे हैं ना कि आप दो घंटे तीन घंटे में एग्जाम क्रैक कर सकते हो, तो उनसे बस एक ही बात बोल देना कि भाई तू दो घंटे तीन घंटे पढ़ ले, मेरे पास अभी ज़्यादा टाइम है, दस घंटे बारह घंटे, मैं दस घंटे दस घंटे बारह घंटा पढ़ सकता हूँ। तो आप जितना टाइम दे सकते हो ना भाई उतना टाइम देना, क्योंकि आप जितना पढ़ लोगे उतना आपके लिए कम है, आप जितना पढ़ के जाओगे उतना आपके लिए कम है। तो इससे इसीलिए दोस्तों आप अधिक से अधिक पढ़ो, ठीक है ना। जितना ज़्यादा पढ़ोगे, जितना ज़्यादा आप दिमाग लगाओगे ना, हट के पढ़ने की कोशिश किया करो। जैसे जैसे कि दोस्तों जैसे सब लोग पढ़ते हैं ना वो ऐसे मत पढ़ो भाई, आप थोड़ा अपने से भी दिमाग लगाओ कि मतलब मुझे किस तरह से पढ़ना है, मुझे किस तरह से पढ़ना है, ठीक है ना। खुद दिमाग लगाया करो। जैसे कि दोस्तों एक मेरे दोस्त थे प्रयागराज में, वो मेरे साथ ही पढ़ते थे, मेरे रूम पार्टनर थे, ठीक ना। तो वो दोनों भाई एसआई में हुए हैं, ठीक ना, दरोगा में वो दोनों भाई हो गए हैं। अभी आज ही मैंने फ़ोन किया था उनके पास कॉन्ग्रेचुलेसन देने के लिए, तो वो बोले हैं कि भाई सचिन क्या कर रहे हो, तो मैं बोला कि कुछ नहीं भाई, मैं भी SSC GD की तैयारी कर रहा हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई कुछ बताओ ऐसा कि मतलब कुछ अलग किया जाए, क्योंकि वो दोस्तों कई कोई भी वैकेंसी होता था ना मतलब क्लियर कर देते थे, कोई भी वैकेंसी क्रैक कर देते थे, वो आईएएस की तैयारी करते थे, ठीक है ना। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप मतलब कैसे करते हो ये सब, मतलब किस तरह से आपका, तो वो बोले कि ज़्यादा कुछ नहीं है, सबसे हट के तैयारी करो, जैसे कि सब लोग जैसे करते हैं उस तरह से नहीं, कुछ अपना दिमाग लगाओ कि मतलब किस तरह से हमको तैयारी करना है, और थोड़ा बैठो, थोड़ा बैठो पढ़ने के लिए, पढ़ने पढ़ते टाइम आप 10 मिनट थोड़ा शांत दिमाग से बैठो, कुछ पढ़ना नहीं, 10 मिनट आप सोचो कि मुझे ये सिलेबस कैसे कंप्लीट करना है। यार आप खुद देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि आपको पढ़ना कैसे है, ज़्यादा इधर उधर भटकने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको, ठीक है ना। बस कोई भी रूल आप एक फॉलो कर लो, ठीक है ना, एक रूल कोई भी फॉलो कर लो और उसको फॉलो कर लो तो उसको दोस्तों पूरा 10 दिन 15 दिन तक करो, ठीक है ना, 10 दिन 15 दिन करो, उसके बाद आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर आप कोई भी रूल फॉलो करके चलते हो, ठीक है ना। अगर आपको लगता है कि ये रूल सही है तो उसको आप फॉलो फॉलो करके चलते हो, ठीक है ना। दोस्तों ये सब होते हैं तैयारी करने के तरीके, ठीक है ना। क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन है और इस कंपटीशन में निकलने के लिए आपको कुछ हटके करना पड़ेगा, आपको थोड़ा अलग से तैयारी करना पड़ेगा दोस्त, दोस्तों थोड़ा एडवांस तैयारी करना पड़ेगा, एडवांस जमाना है दोस्तों, एडवांस तैयारी करना पड़ेगा आपको। तो इसी तरह से आप तैयारी करिए दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।